स्टॉक जो जल्द ही लिस्ट होता हुआ दिखाई देगा उसकी बात कर लेते हैं। ये एक ट्रैवल सोल्यूशन मुहैया कराने वाली कंपनी है इक्सिगो। इस नाम से आप कंपनी को I am sure जानते होंगे। वैसे कंपनी का जो ऑफिशियल नाम है, जो रजिस्टर्ड नाम है, वो अलग है। कंपनी का नाम है ले ट्रैवल वेन्यूज टेक्नोलॉजी। इनका आईपीओ आ रहा है, 740 करोड़ का आईपीओ है। दस जून यानी कि सोमवार को ये इशू खुलेगा, 12 जून तक आप निवेशक पैसा लगा सकते हैं। अब कंपनी का इरादा क्या है, इस 740 करोड़ से क्या करने का प्लान है? मेरे साथ इक्सिगो के को फाउंडर्स आलोक वाजपेयी और रजनीश कुमार जुड़ गए हैं। इन दोनों की मुलाकात आईआईटी में पढ़ते समय हुई और उसके बाद इन्होंने 2007 में ये कंपनी रची। अब इतने सारे डिटेल्स मैं इसीलिए जानती हूँ क्योंकि आलोक से हम आवाज़ एंटरप्रेन्योर और सीएनबीसी आवाज़ के मंच पर कई दफ़ा मिल चुके हैं। It's great to see a company जिसे हम you know entrepreneurship की मिसाल मानते हैं, आज लिस्टेड मार्केट में उतरने की पूरी तैयारी कर रही है। तो कंग्रेचुलेशंस टू यू बोथ. मैं आपसे समझना चाहूंगी आलोक, ये इशू क्या प्राइमरीली आपके इन्वेस्टर्स को एग्जिट देने के लिए है? Do you really need the money?
Harshada, thank you for having us on the program. आपके प्रोग्राम पे हम मेरे ख्याल से मैं चौथी बार आ रहा हूँ। और uh, देखिए, हम लोग का ये जो आईपीओ है, हमने uh, पहले ट्वेंटी ट्वेंटी वन में फाइल किया था, फिर ट्वेंटी ट्वेंटी टू में जब मार्केट्स थोड़े से डगमगाए थे तो हमने डिसाइड किया था कि हम वेट करेंगे। और अच्छी बात यह है कि पिछले दो साल में हमारी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर गई है। uh, हमारे profits have actually grown and आपने देखा होगा कि nine months F Y twenty four में uh, हमारा रेवेन्यू और प्रॉफिट्स दोनों का ग्रोथ uh, uh, इस uh, इस पॉइंट पे पहुंच गया है जहां पे हमें कॉन्फिडेंस आया है uh, कदम आगे बढ़ाने का और आईपीओ लॉन्च करने का। तो यहाँ पे 120 करोड़ जो है वो प्राइमरी इशुएंस है और पिछली बार के के मुकाबले इस बार हमें कम प्राइमरी की जरूरत इसलिए है क्योंकि हमारे प्रॉफिट्स हैं, हम ऑपरेटिंग कैश फ्लो पॉजिटिव हैं, प्रॉफिट्स ग्रो कर रहे हैं। और जहां तक ऑफर फॉर सेल की बात है तो ये हमारे वो इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने कई सालों से हमारी कंपनी को सपोर्ट किया है। एलिवेशन कैपिटल, पीक फिफ्टीन, ये हमारे प्राइवेट इक्विटी फंड्स हैं और और इनका आई थिंक लिक्विडिटी जो है obviously because they have supported the company for so long and they are tapping into some liquidity at this point. So the IPO is a combination of these two.
Rajneesh बताइए, तो क्या पूरी तरह से एलिवेशन कैपिटल, जिसे हम पहले सैफ पार्टनर्स के नाम से जानते थे, और पीक फिफ्टीन एग्जिट करते हुए दिखाई देंगे और they retain some stake?
नहीं, बहुत ही छोटा अमाउंट निकाल रहे हैं हमारे इन्वेस्टर्स और ये यही दिखाता है कि तेरह साल बाद भी ये लोग इस बिजनेस में हैं, बने हुए हैं और फुल्ली बिलीव करते हैं।
हम्म।
और ये काफ़ी बड़ा प्रूफ है। We are really thankful to such investors who have backed us for so long.
अच्छा आलोक, इनफैक्ट आप दोनों की रफली सवा आठ और साढ़े आठ परसेंट हिस्सेदारी है आपकी और रजनीश की। इस ओएफएस में आप लोग भी पार्टिसिपेट करेंगे तो पोस्ट आईपीओ दोनों की कितनी हिस्सेदारी रहेगी?
पोस्ट आईपीओ हर्षदा लगभग दस परसेंट हिस्सेदारी होगी हमारी मिला के।
हम्म तो क्या five five percent I am assuming रहेगी रफली?
जी, रफली।
ओके। क्या आपको नहीं लगता उससे ज्यादा रखनी चाहिए थी?
हर्षदा, यहाँ पे आप इस तरह से सोचिए कि अभी हमारी जो जर्नी है उसकी शुरुआत ही है। अभी मार्केट बहुत बड़ा है, ये कंपनी बहुत पोटेंशियल है यहाँ पे, क्योंकि हम जिस तरफ मार्केट में अपना बिजनेस बना रहे हैं वो है नेक्स्ट बिलियन यूजर्स। भारत की, देश के छोटे-छोटे शहरों से जो लोग आके ट्रैवल बुक कर रहे हैं, चाहे वो रेल हो, बस हो, फ्लाइट हो।
हम्म
हम देख रहे हैं कि जैसे-जैसे हमारे देश में एयरपोर्ट्स छोटे शहरों में जा रहे हैं, अगले डेढ़ अगले डेढ़ सौ एयरपोर्ट उसी डायरेक्शन में एक्सपैंड कर रहे हैं, या रेल का बिजनेस जिस तरह ग्रो कर रहा है हमारे देश में, वंदे भारत ट्रेनें ऐड हो रही हैं, बुलेट ट्रेन आ रही हैं, या बस में जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव हो रहा है, तो अभी यहाँ बहुत लंबा लंबा पोटेंशियल है। अगर आप हमारी जर्नी की बात करें तो हमने 2006 में ये कंपनी इनकॉर्पोरेट करी थी, 2007 में चालू करी थी, तो करीब सत्रह साल बाद हमें कुछ लिक्विडिटी देखने का अवसर मिल रहा है।
जी
लेकिन हम फुल्ली कमिटेड हैं, हम अगले सत्रह साल के लिए तैयार हैं यहाँ पे, और हम हम यहाँ पे बिल्कुल इस मार्केट को इस तरह से सोच रहे हैं कि अभी the market is still in its infancy.
हम्म Okay. क्योंकि नहीं, सवाल यही होता है कि do you have enough skin in the game, but आप कहते हैं कि you are totally committed to the company, आप दोनों की फाइव फाइव परसेंट हिस्सेदारी रहेगी। अच्छा, एक चीज मैं पढ़ रही थी रजनीश, ऑफ कोर्स जो आप लोग फंड रेस कर रहे हैं फ्रेश इशू के जरिए नियरली 122 करोड़, आप अपने कुछ इनऑर्गेनिक एक्विजिशंस पर नजरें डालेंगे। आप इनफैक्ट 28 crore technology, artificial intelligence, customer engagement में भी पैसा डालेंगे, because you are the tech guy. ये बताइए एआई कितना बड़ा रोल प्ले कर रहा है इस समय आपके बिजनेस के लिए, और इक्सिगो को अलग रखने के लिए आपकी क्या अब रणनीति रहेगी? बिकॉज ये मार्केट काफी क्राउडेड है, you know we seen Make My Trip, Yatra, Easy Trip, ये सब आके लिस्ट हुए हैं बाजार में। तो अगर एक निवेशक आपकी कंपनी को कंसिडर कर रहा है, how is your technology different from the others?
हमारा, देखिए मैं आपको पहले अपना विजन बताता हूँ। हमारा जो विजन है वो है सबसे अच्छा कस्टमर एक्सपीरियंस बनाना। और हमें ये लगता है कि किसी भी कंपनी के लिए लॉन्ग टर्म में केवल एक ही तरीका है अपने आप को डिफरेंशिएट करने का, वो है एक सुपीरियर कस्टमर एक्सपीरियंस बना के।
हम्म।
और हमारी नीति हमेशा से यही रही है पास्ट में भी कि ऐसे कस्टमर की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हमने कभी लोगों को थ्रो नहीं किया है प्रॉब्लम के ऊपर, हमने हमेशा टेक्नोलॉजी और एआई को यूज़ किया है सॉल्व करने के लिए।
हम्म।
और यही रीज़न है कि हमने स्पेसिफिकली, अगर आपने देखा होगा कि हमारे सारे ही एरियाज़ में हमने एआई का और टेक्नोलॉजी का बहुत भरपूर यूज़ किया है। जैसे आज के डेट में मैं ये बता सकता हूँ कि हम लोगों ने एआई ड्रिवन चैटबॉट का इस्तेमाल करना 2017 से चालू कर दिया था और अब हमारा एआई चैटबॉट इतना इवॉल्व कर चुका है कि हम मोर मोर देन 90% जो हमारे कस्टमर क्वेरीज आती हैं सपोर्ट की, वो हम बिल्कुल एआई से एंड टू एंड सॉल्व कर देते हैं बिना किसी ह्यूमन बीइंग के इन्वॉल्वमेंट के।
हम्म। हम्म। ओके।
और सिर्फ ये नहीं, हमारा um, हमने कोविड के समय हमने एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट लॉन्च किया था जिसका नाम है इक्सिगो अश्योर्ड।
हम्म। हम्म।
वो कोविड के समय आपको पता ही होगा कि उस समय लोगों के दिमाग में बहुत शंका होती थी कि यार टिकट बुक करें या ना करें, और अगर बुक कर लेंगे तो कल को अगर लॉकडाउन हो गया या किसी की तबीयत खराब हो गई तो वो शायद ट्रैवल ना कर पाए। तो हमने एक, एक प्रोडक्ट लॉन्च किया इक्सिगो अश्योर्ड, जिससे कि आप अपना पूरा का पूरा टिकट का रिफंड बिल्कुल इंस्टेंटली ले सकते हैं किसी भी रीज़न से, हम उस पर कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा। और ये प्रोडक्ट बहुत ही यूज़फुल हुआ। अब इस प्रोडक्ट की जो प्राइसिंग है वो भी आ, हम एआई मॉडल से ही करते हैं। तो इस तरह के बहुत सारी चीज़ें हैं जो रोज़मर्रा की चीज़ें जो हमारे कंपनी में हम जो करते हैं अचीव, वो सब टेक्नोलॉजी और एआई से करते हैं।
ओके।
और यही रीज़न है कि आप आगे भी आ, हम ऐसे बहुत सारे टेक्नोलॉजी इन्वेस्टमेंट करेंगे जहाँ पे हम शायद नए एआई मॉडल्स ट्रेन करना चाहें, या फिर हमारा हमारी जो ग्रोथ है वो काफ़ी बेजोड़ है अब पिछले दो तीन सालों से आपने देखा होगा।
ओके।
और उस ग्रोथ को काउंटर करने के लिए हमें वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट होगी ज़्यादा। सो एक पार्ट है जो हमारे ऑफर्स का ऑब्जेक्ट का, वो ये भी है कि हमें वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के लिए भी थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट चाहिए होगा।
हम्म हम्म। जी।
बट टेक्नोलॉजी और एआई साइड पे हमारा इन्वेस्टमेंट जो है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट है। और जहाँ तक नए एक्विजिशंस की बात है, आपको पता ही होगा कि लास्ट दो साल में हमने दो बहुत अच्छे एक्विजिशंस करे हैं, जो कि काफ़ी फुल्ली कंज्यूमेटेड है हमारे बिजनेस में और and growing really really well.
ओके। जी हाँ। हम्म हम्म।
अभी हमारा ऐसा कोई इरादा है नहीं किसी कंपनी को, बट बट हमने कुछ।
बट आप तैयारी करके रखना चाहेंगे कि आगे कोई अपॉर्चुनिटी आए तो वो मिस ना हो। अच्छा, वेरी क्विकली आलोक, मैं आपसे समझना चाहूंगी, आप rail ticketing, airline ticketing, bus ticketing सब में है, सबसे ज्यादा ग्रोथ किस सेगमेंट से आ रही है? और वेरी क्विकली अगर आप अपना रेवेन्यू मॉडल लार्जली हमें समझा सकें और ज्यादा मुनाफा क्या ड्राइव करेगा ये बता सकें।
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपके दर्शकों को ये बताना चाहूंगा कि इक्सिगो एक बहुत यूनिक कंपनी है, क्योंकि हमने इस कंपनी को पहले 10 साल बिना कोई टिकट बेचे बनाया है। और अगर इसमें डीप डाइव करें तो पहले हम फ्लाइट्स पे लोगों को हेल्प करते थे, बेस्ट प्राइस कहाँ पे है, किस पोर्टल पे अवेलेबल है वो दिखाने में।
हम्म
और ट्रेन में हमारा एक यूटिलिटी ऐप था जो मदद करता था कि आपका पीएनआर कंफर्म होगा कि नहीं, ट्रेन का रनिंग स्टेटस क्या चल रहा है, इंफॉर्मेशन सारी ट्रेन रिलेटेड हम देते थे। ये करके हम इतने बड़े हो गए कि एक दिन हमने देखा कि हम most downloaded travel app India की बन चुके थे और uh, हमारा ट्रैफिक जो है वो नाइन्टी परसेंट ऑर्गेनिक आ रहा था, बिना बिना किसी uh, पैसे खर्च करे, uh, किसी और गूगल वगैरह पे पैसे खर्च करे बिना, अगर हमारे पास इतने यूजर आ रहे थे वर्ड ऑफ माउथ से, तब हम ओटीए बने।
जी
तो 2017 में जब हमने आईआरसीटीसी से पार्टनर करके ट्रेन टिकटिंग लॉन्च किया, उसके बाद से ट्रेन टिकटिंग में जो अमेजिंग ग्रोथ आई है, आपने देखा ही है कि हम वहाँ मार्केट लीडर हैं ट्रेन ओटीए साइड पे, 52% से ज्यादा मार्केट शेयर है ओटीए मार्केट में हमारा, फ्लाइट साइड पे, सॉरी ट्रेन साइड पे।
हम्म
फ्लाइट साइड पे हमारा अगर आप बात करें तो हम 5.3% मार्केट शेयर पे हैं ओटीए मार्केट पे। तो ट्रेन में बावन परसेंट, फ्लाइट में 5.3% और बस की अगर बात करें तो वहां पे हम नंबर टू प्लेयर हैं आज की डेट में।
जी जी
दो मेजर प्लेयर हैं उस मार्केट में और हम सेकंड लार्जेस्ट प्लेयर हैं।
ओके
और वहां पे भी हमारा मार्केट शेयर इंक्रीज होता दिख रहा है, 12.99% के आसपास मार्केट शेयर था हमारा नाइन मंथ्स एफ वाई ट्वेंटी फोर में। तो ये बावन परसेंट, फाइव पॉइंट थ्री परसेंट और twelve point nine nine percent market share जो है, ये साल दर साल पिछले दो साल से हम इंक्रीज करा रहे हैं। और हमारा जो रेवेन्यू है, fastest CAGR among all OTAs from FY twenty to FY twenty three, we had three fifty percent plus CAGR.
हम्म Wow, okay,
And we अगर आप प्री कोविड वर्सेस नाउ से कंपेयर करें तो पांच से छह गुना uh, हमने रेवेन्यू ग्रोथ दी है pre Covid versus nine months FY twenty four पे।
तो
तो ये जो देखते हैं।
so it's it's quite evident कि वो ट्रैजेक्टरी अच्छी खासी स्केल आप कर पाए एंड पोस्ट कोविड वो नंबर्स में और इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। It's great to see you guys come to the markets. Good luck. Tenth June को ये इशू खुलने वाला है, वो प्राइस बैंड सारे डिटेल्स हम ऑफ कोर्स चैनल पर दिखाएंगे जरूर। बहुत बहुत शुक्रिया आलोक एंड रजनीश हमारे लिए समय निकालने के लिए and good luck to you for this IPO. Of course listing के बाद आपसे दोबारा बातचीत भी होगी।
बता दें कि मनी कंट्रोल पर दिए गए विचार Experts के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को मनी कंट्रोल की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।